नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
उत्तराखंड के पूर्व मंत्री और कांग्रेस नेता हरक सिंह रावत के मनी लॉन्ड्रिंग के मामले को लेकर ईडी ने बुधवार सुबह एक्शन लिया। ईडी ने उनके उत्तराखंड, दिल्ली और चंडीगढ़ के कुल 12 ठिकानों पर एक साथ छापे मारे हैं। रावत 2019 और 20 में भाजपा सरकार में वन मंत्री थे। इस दौरान कॉर्बेट टाइगर सफारी प्रोजेक्ट के लिए कॉर्बेट पार्क के पाखरो रेंज में 6000 पेड़ों की अवैध कटाई हुई थी, जबकि इजाजत सिर्फ एक सौ उनसत्तर पेड़ों को काटने की थी। इसके अलावा पाखरो रेंज में अवैध निर्माण भी हुआ था। इस मामले को लेकर रावत और उनके विभाग के अधिकारियों पर मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप लगे हैं। ईडी आज इसी मामले को लेकर छापेमारी कर रही है। रावत 2022 के उत्तराखंड विधानसभा चुनाव से पहले भाजपा छोड़कर कांग्रेस में शामिल हो गए थे। 30 अगस्त 2023 को कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में अवैध निर्माण को लेकर देहरादून में हरक सिंह रावत के कई ठिकानों पर विजिलेंस ने छापेमारी की थी। इसमें उनके बेटे के भी कई संस्थान शामिल थे। इसे लेकर भाजपा के विधायक दिलीप रावत ने इन मामलों की सीबीआई जांच की मांग की थी। इसके अलावा रावत के ठिकानों पर पहले भी छापेमारी की जा चुकी है। विजिलेंस टीम ने उनके देहरादून के शंकरपुर स्थित एक कॉलेज और छिदरवाला में एक पेट्रोल पंप पर छापा मारा था। विजिलेंस टीम ने पाया था कि इन दोनों जगह पर 2 जनरेटर लगाए गए थे, जिसे सरकारी पैसों से खरीदा गया था।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।